नमस्कार, आपके साथ मैं हूँ रेशम खान और स्वागत है आप सभी का बात मुद्दे की में। मध्य प्रदेश के नए CM बनने जा रहे mohan yadav की काफी चर्चा हो रही है। एक यादव को मुख्यमंत्री का पद देकर भाजपा ने सियासी जगत में खलबली मचा दी है। ऐसे समय में शायद कांग्रेस के कुछ नेताओं को एक बात काफी खल रही होगी, जो गाहे बगाहे भाजपा के लोग सुनाते भी रहते हैं। जी हाँ, कांग्रेस की अंदरूनी पॉलिटिक्स के चक्कर में एक यादव चेहरा मुख्यमंत्री बनते बनते रह गया। उनका नाम था सुभाष यादव। उनकी गिनती कांग्रेस के वरिष्ठ नेताओं में होती थी। वे प्रदेश के डिप्टी CM तो बने, लेकिन सर्वोच्च पद नहीं मिला। खरगोन जिले के किसान परिवार से आने वाले सुभाष यादव अब इस दुनिया में नहीं हैं। उनके बेटे अरुण यादव mp कांग्रेस के अध्यक्ष रहे हैं। हालांकि जब भी मौका मिलता है राज्य के भाजपाई सुभाष यादव का जिक्र कर कांग्रेस पर हमला करने से नहीं चूकते हैं। दरअसल दो साल पहले bjp के एक नेता ने दिग्विजय सिंह के ट्वीट पर अरुण यादव पर तंज कसते हुए कहा था कि आप उनके साथ हो रहे जिन्होंने आपके पिताजी का लगातार अपमान किया, इतने काबिल होने के बावजूद दिग्विजय सिंह और इनके गुरु अर्जुन सिंह ने उन्हें मुख्यमंत्री नहीं बनने दिया, सिर्फ इसलिए क्योंकि सुभाष जी पिछड़े वर्ग से आते थे। वहीं आपको बता दें, खुद शिवराज सिंह चौहान भी यही बात कह चुके हैं। और इस तरह से देखें तो mp में यादव पॉलिटिक्स नई बात नहीं है। आज भाजपा यादव आदिवासी नेताओं को CM बना रही है, लेकिन 30 साल पहले कांग्रेस इससे चूक गई थी। वहीं आपको बता दें, 1980 में अर्जुन सिंह को कांग्रेस ने mp का CM बनाया था और शिवभानु सोलंकी डिप्टी CM बने थे। वहीं कहा जाता है कि सोलंकी के सपोर्ट में ज्यादातर विधायक थे। वहीं अगर सोलंकी CM बनते तो mp को पहला आदिवासी CM मिल जाता। वहीं आपको बता दें कि साल था उन्नीस सौ तिरानवे, दिग्विजय सिंह के राजनीतिक गुरु अर्जुन सिंह सुभाष यादव को मुख्यमंत्री बनाना चाहते थे। हालांकि CM दिग्विजय सिंह ही बने। वहीं अगर सुभाष यादव को कमान मिलती तो mp में कांग्रेस को पहला ओबीसी CM बनाने का क्रेडिट मिल जाता। वहीं आपको बता दें कि उन्नीस सौ तिरानवे में दिग्विजय CM और सुभाष यादव डिप्टी CM बने थे और दोनों के रिश्ते सामान्य नहीं थे। दोनों राजनीतिक प्रतिद्वंदी हुआ करते थे क्योंकि दोनों CM बनना चाहते थे। वहीं इससे पहले अर्जुन सिंह की सरकार के समय दोनों अच्छे दोस्त माने जाते थे। वहीं राजनीतिक जानकार कहते हैं कि सुभाष यादव की महत्वाकांक्षाएं पूरी न हो सकी और उनका रुख बदलने लगा तो दिग्विजय ने सुभाष यादव को इग्नोर करना शुरू कर दिया।
शराबबंदी समेत कई मुद्दों पर सुभाष यादव दिग्विजय सरकार के लिए ही चुनौती बन गए। उन्हें आखिर में मंत्रिमंडल से हटा दिया गया। वहीं सुभाष यादव उन्नीस सौ तिरानवे में खरगोन जिले की कसरावद विधानसभा से जीतकर mp के उप मुख्यमंत्री बने थे और तीसरी बार विधायक बनने पर उन्हें प्रदेश कांग्रेस का अध्यक्ष भी बनाया गया था। वही बताते हैं कि 2008 के चुनाव में सुभाष यादव की हार की मुख्य वजह दिग्विजय सिंह ही थे, लेकिन दिग्विजय ने कभी सामने आकर बैटिंग नहीं की। सुभाष यादव सांसद रहे लेकिन कभी cm नहीं बन पाए। चार दशक तक कांग्रेस mp की साथ में रही, लेकिन 20 साल ब्राह्मण, 18 साल ठाकुर और कुछ साल बनिया cm बने। मतलब शीर्ष पर स्वर्ण हावी रहे। और ऐसा तब था जब आज़ादी के बाद से हिंदी भाषा बेल्ट के दलित और आदिवासी कांग्रेस के साथ रहे। हालांकि अब वो समीकरण बिगड़ गया है। 2018 की एक रिपोर्ट के मुताबिक mp में स्वर्ण 22 प्रतिशत, दलित करीब 16 प्रतिशत, वहीं आद-, आदिवासी करीब 21 प्रतिशत, बाकी ओबीसी और अल्पसंख्यक है। तो आज का मुद्दा यही खत्म करते हैं। कल फिर जुड़ेंगे नए मुद्दे के साथ बात मुद्दे की में। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे N27 News।
आप देख रहे हैं N27 News, पकड़ हर खबर पर।